राज्यसभा सांसद अशोक वाजपेयी इस वक्त मेरे साथ मौजूद है। सर, सुबह से लगातार खबरों में सुर्खियां चल रही है कि digvijay singh की तरफ से एक बयान सामने आया है जिसमें उन्होंने सीधे तरफ से जो है कटाक्ष किया। उनका यही साफ तौर पर कहना है कि जो जब भगवाधारियों के नाम लिया जाता है तो सबसे ज्यादा बलात्कारी भगवाधारी निकलते हैं, मंदिरों में सबसे ज्यादा जो बलात्कार होते हैं वो भगवाधारियों के द्वारा होते हैं।
मैं समझता हूं कि digvijay singh मानसिक रूप से विक्षिप्त हो गए हैं और इस तरह के उल जुल जलूल बयान देना उनका एक तरीके से सगल बन गया है और लगातार इस तरीके उसी का नतीजा हुआ कि भोपाल की जनता ने उन्हें सबक सिखाने का काम किया। एक भगवाधारी से बुरी तरह से वहां परास्त हुए हैं और यही उनके मन की कुंठा है जो बार-बार भगवाधारियों के खिलाफ। भगवाधारी देश के नवनिर्माण में लगे हैं, नए भारत की रचना में लगे हैं। हमेशा आध्यात्मिक शक्तियों के लिए काम करने वाले भगवा संगठन को इस तरीके से आलोचना करना ये उससे दर्शाता है कि वो सामान्य मानसिकता में नहीं है। और जहां तक आज का दिन modi जी का जन्मदिन है, सारा देश पूरे धूमधाम के साथ modi जी का जन्मदिन मना रहा है, उनके तमाम सारे कार्यक्रमों को आगे बढ़ाने का काम कर रहा है। आज भगवाधारी पार्टी के सारे लोग आज अस्पतालों में जाकर मरीजों को फल वितरण कर रहे हैं, modi जी के लिए रक्तदान कर रहे हैं, स्वच्छता का अभियान चला रहे हैं और ऐसे में एक विक्षिप्त मानसिकता के व्यक्ति द्वारा इस तरह का कमेंट करना, इस तरह की बात कहना, मैं समझता हूं कि वो उस पर कोई गंभीरता से लेने वाली बात नहीं है। और उन्होंने हमेशा इस तरह से भारतीय जनता पार्टी और उसके अनुषांगिक संगठनों के ऊपर कटाक्ष, कटाक्ष करते रहे और इसी का नतीजा है कि आज कांग्रेस पार्टी बिल्कुल गर्त में मिल चुकी है और आगे भविष्य में भी अगर इसी तरह का नेतृत्व तो कांग्रेस का रहा तो हिंदुस्तान की जनता कांग्रेस को भूलने का काम।
शुक्रिया सर R9 TV से खास बात करने के लिए। कैमरा पर्सन अमित के साथ मैं भावना, R9 TV Delhi.